हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhinay Gupta आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Abhinay Gupta education classes पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं दिल्ली सल्तनत काल का मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट वंश खिलजी वंश। दोस्तों, खिलजी वंश जिसका शासनकाल कुल 1290 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक चला, अर्थात इसका कुल शासनकाल ओनली ओनली 30 वर्ष तक चला। तो दोस्तों, यह 30 वर्ष चलने वाला शासनकाल, इसमें मुख्यतः तीन शासक ऐसे थे जिनके बारे में आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं खिलजी वंश की, इसके कौन-कौन से प्रमुख शासक हुए तथा उनके शासनकाल के दौरान कौन-कौन सी प्रमुख घटनाएं होती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी। तो उनका नाम था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। खिलजी वंश के संस्थापक किन्हें कहा जाता है? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को। ठीक है, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का शासनकाल कितने से कितने वर्ष तक चला? तो इनका शासनकाल 1290 से लेकर 1296 वर्ष तक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का शासनकाल चला। दोस्तों, एक बात और बता दूं कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी जो थे वो अत्यंत मतलब कि काफ़ी ज़्यादा बूढ़े हो चुके थे। उसके बाद इनका शासनकाल 1290 से लेकर 1296 तक चलता है। अब दोस्तों, यहाँ पर बात करते हैं कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के द्वारा कौन-कौन से प्रमुख कार्य किए गए। तो सबसे पहला पॉइंट आता, आता है आपका कि जलालुद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत में एक नवीन राजवंश जिसका नाम था आपका खिलजी वंश की स्थापना की। तो दोस्तों, खिलजी वंश के संस्थापक कौन हैं? आपके जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। खिलजी वंश की स्थापना किसने की? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। ठीक है, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का शासनकाल कब से कब तक चला? तो इनका शासनकाल 1290 से लेकर 1296 ईस्वी तक चला। इतनी बात आप लोगों को क्लियर हो गई कि खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का शासनकाल कब से कब तक चला? तो इनका शासनकाल 1290 से लेकर 1296 ईस्वी तक चला। अब यहाँ पर बात करते हैं कि खिलजी वंश की जो स्थापना थी इसे खिलजी क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, यह खिलजी क्रांति के नाम से भी प्रसिद्ध है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आगे की बात करते हैं जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में। तो जलालुद्दीन खिलजी ने केकुवाद द्वारा बनवाए गए किलो खरी महल में अपना राज्याभिषेक करवाया। तो दोस्तों यहाँ पर जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपना राज्याभिषेक जो था वह कहाँ करवाया? केकुवाद द्वारा बनवाए गए किले खरी महल में उन्होंने अपना राज्याभिषेक करवाया। तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि केकुवाद कौन था? केकुवाद आपके गुलाम वंश का एक शासक था, उसके द्वारा जो बनवाया गया किलो खरी महल था उसी में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपना राज्याभिषेक करवाया। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों पॉइंट आता है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी जो था, उन जलालुद्दीन ने भारतीय हिंदू जनता के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाया। मतलब कि यह जो व्यक्ति था या शासक कैसा था, यह उदारवादी शासक था, ठीक है, जनता के प्रति उदारता व्यक्त करता था, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है कि इसके शासनकाल में लगभग 2000 मंगोल इस्लाम धर्म स्वीकार कर दिल्ली के निकट बस गए। तो दोस्तों यहाँ पर क्या बात हो रही है कि इसके शासनकाल में लगभग कितने, लगभग 2000 मंगोल जो थे उन्होंने इस्लाम धर्म को स्वीकार कर लिया और दिल्ली के निकट बस गए, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों बात आती है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में कि जलालुद्दीन का भतीजा अलाउद्दीन ने इसकी छल पूर्वक हत्या कर दिल्ली की गद्दी पर बैठ गया। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जलालुद्दीन का भतीजा कौन था, अलाउद्दीन। इसने क्या किया, इसने अपने चाचा जी को, मतलब कि इसने अपने चाचा जी की हत्या किस प्रकार की, छल पूर्वक इसने अपने चाचा की हत्या कर दी, मतलब कि धोखे से अलाउद्दीन ने अपने चाचा जलालुद्दीन को मार दिया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ का शासक कौन बनेगा, जब जलालुद्दीन की मृत्यु हो गई तब यहाँ का शासक कौन बनेगा, आपका अलाउद्दीन, ठीक है। अब बात करते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल कब से कब तक चला और इसके शासनकाल के बारे में कौन-कौन सी प्रमुख बातें आती हैं। तो सबसे पहले हम लोग हम लोग जानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी जो है इसका शासनकाल आपके 1290 से लेकर 1296 ईस्वी तक चलता है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल कब से कब तक चलता है, बारह सौ छियानवे ईस्वी से लेकर तीन तेरह सौ सोलह ईस्वी तक अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल चलता है। दोस्तों यहाँ से आपको बता दें कि खिलजी वंश का यह ऐसा शासक था जिसके यहीं से आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं खिलजी वंश से। तो दोस्तों इसे आप लोग बहुत ही ज़्यादा ध्यान से समझना, इसकी हर एक बात को ध्यानपूर्वक सुनना और समझने की कोशिश करना। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि अलाउद्दीन खिलजी जो था वह एक साम्राज्यवादी शासक था। अलाउद्दीन खिलजी कैसा शासक था, साम्राज्यवादी शासक था और इसने सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की थी। तो दोस्तों इसने कौन सी उपाधि धारण की थी, इसने सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की थी। अब दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि सिकंदर कौन था। सिकंदर वही था जो विश्व विजेता बनना चाहता था और इसने भी क्या किया, इसने भी सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की है। अर्थात यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि यह भी विश्व विजेता बनना चाहता था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बात आई कि अलाउद्दीन खिलजी एक साम्राज्यवादी शासक था और इसने कौन सी उपाधि धारण की थी, सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की थी। तो दोस्तों ये वाला पॉइंट आप सभी के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट दोस्तों बात आती है कि अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम अगर देखा जाए तो अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम अली तथा गुरसास्प था। क्या था? अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम अली तथा गुरसास्प था। किसके? अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो यहाँ पर बात आती है कि अलाउद्दीन खिलजी का राजस्व सिद्धांत, यहाँ पर दोस्तों राजस्व होगा, राजत्व नहीं, यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक हो गई है। तो यहाँ पर क्या होगा, अलाउद्दीन का राजस्व सिद्धांत तीन मुख्य बातों पर आधारित था। तो दोस्तों वो तीन मुख्य बातें कौन-कौन सी थीं? तो पहली थी आपकी निरंकुशवाद, दूसरी थी साम्राज्यवाद, तीसरी थी धर्म एवं राजनीति का पृथक्करण। तो दोस्तों ये जो तीन मुख्य बातें थीं ये अलाउद्दीन का राजस्व सिद्धांत के आधारित थीं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि अलाउद्दीन का राजस्व सिद्धांत तीन मुख्य बातों पर आधारित था, वो तीन मुख्य बातें कौन थीं? तो पहली थी आपकी निरंकुशवाद, दूसरी थी आपकी साम्राज्यवाद एवं तीसरी थी आपकी धर्म एवं राजनीति का पृथक्करण। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। तो यहाँ पर बात आती है कि इसके शासनकाल में शराब और भांग जैसे मादक पदार्थों का सेवन तथा जुआ खेलना बंद करा दिया गया। तो दोस्तों यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में ये एक महत्वपूर्ण घटना होती है जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाती है कि इसके शासनकाल में शराब और भांग जैसे मादक पदार्थों का, मतलब कि नशे वाले पदार्थों का क्या कर दिया गया, सेवन जो था वो बंद करा दिया गया और जुआ खेलना भी यहाँ पर बंद करा दिया गया। ठीक है, किसके शासनकाल में? आपके अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों इसके बारे में पॉइंट आता है कि अलाउद्दीन सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने भूमि की पैमाइश कराकर राजस्व वसूल करना आरंभ कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अलाउद्दीन सल्तनत का ऐसा पहला सुल्तान था जिसने भूमि की क्या कर दी, भूमि की पैमाइश कराकर राजस्व वसूल वसूलना प्रारंभ कर दिया था। किसने? आपके अलाउद्दीन खिलजी ने। ठीक है, अगली दोस्तों बात आती है यहाँ पर कि अलाउद्दीन ने केंद्र के अधीन एक बड़ी और स्थायी सेना रखी तथा उसे नगद वेतन दिया। ऐसा करने वाला वह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। तो दोस्तों यहाँ पर अलाउद्दीन क्या करता है, यहाँ पर अलाउद्दीन ने जो केंद्र के अधीन थी एक बड़ी और स्थायी सेना रखी थी, उसे यह तनख्वाह दिया करता था, वो भी नगद तनख्वाह दिया करता था, और ऐसा करने वाला यह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। कौन? आपका अलाउद्दीन खिलजी। तो दोस्तों इतनी बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी। आगे की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर बात आती है कि अलाउद्दीन ने सीरी को अपनी राजधानी बनाकर किलेबंदी की। तो यहाँ पर अलाउद्दीन किसे राजधानी बनाता है? अलाउद्दीन ने सीरी को अपनी राजधानी बनाकर उसकी किलेबंदी की। ठीक है, आगे दोस्तों बात आती है अलाउद्दीन के बारे में कि अलाउद्दीन खिलजी ने खलीफा की सत्ता को स्वीकार किया, किंतु प्रशासन में उनके हस्तक्षेप को नहीं माना। तो दोस्तों ये बड़ा पॉइंट ऐसा है कि जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है? अलाउद्दीन खिलजी खलीफा की सत्ता को तो स्वीकार करता है, किंतु प्रशासन में उनके हस्तक्षेप को नहीं मानता है। उसके कहने का मतलब साफ साफ है कि जो मेरा प्रशासन होगा उसमें खलीफा का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात आती है इसके बारे में कि अलाउद्दीन सल्तनत काल में आर्थिक सुधारों के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। तो दोस्तों अभी हमने ऊपर से नीचे तक देख रहे हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने अपने शासनकाल के दौरान किन किन सुधारों का वर्णन किया है। तो दोस्तों यहाँ पर इसी के कारण इसे आर्थिक सुधारों के लिए विशेष रूप से जाना जाता है। किसे? अलाउद्दीन खिलजी को। ठीक है, इसने एक गलत काम किया था जो कि ऊपर अभी हमने देखा कि इसने अपने चाचा की मृत्यु कर दी थी और उसके बाद यह शासक बना था। ठीक है, आगे दोस्तों बात करते हैं अलाउद्दीन के बारे में कि अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण का उद्देश्य राजकोष पर अतिरिक्त बोझ डाले बिना सैनिक आवश्यकताओं को पूरा करना था। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण मतलब कि जो बाजारें लगती थी उन पर अलाउद्दीन ने नियंत्रण किया। उसका मुख्य उद्देश्य यही था कि इन ये जो सैनिक हैं ये इनकी आवश्यकताओं का बोझ जो है राजकोष पर ना पड़े। ठीक है, इसीलिए अलाउद्दीन ने क्या किया, इसीलिए अलाउद्दीन ने बाजार में जो सामान थे उनका जो लागत मूल्य और क्रय विक्रय मूल्य थी उन पर उन्होंने नियंत्रण रखा। इसका मुख्य कारण क्या था कि राजकोष पर अतिरिक्त बोझ डाले बिना सैनिक आवश्यकताओं को पूरा करना था। ठीक है, जब जब अगर दोस्तों बाजार में भाव बढ़ेगा नहीं और घटेगा नहीं तो राजकोष पर भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए इन्होंने अलाउद्दीन ने क्या किया, बाजार पर नियंत्रण करना शुरू कर दिया, जिससे क्या हुआ, सैनिक आवश्यकताओं को पूरा करना था वो भी बिना राजकोष पर अतिरिक्त बोझ डाले। ठीक है, आगे दोस्तों बात करते हैं अलाउद्दीन ने उपज का 50% भूमि कर, जो दोस्तों भूमि कर दिया जाता है उसे यहाँ पर खराज के रूप में लिखा गया है। ठीक है, अलाउद्दीन ने उपज का 50% भूमि कर खराज के रूप में निश्चित किया।
तो दोस्तों यहाँ पर भूमि कर कितना प्रतिशत लिया जा रहा है? यहाँ पर भूमि कर पचास प्रतिशत लिया जा रहा है, जिसे खराज के रूप में यहाँ पर निश्चित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात आती है यहाँ पर अलाउद्दीन के बारे में कि अलाउद्दीन ने सैनिक सुधारों के लिए दाग या घोड़ों पर निशाने लगाने और विस्तृत सूची पत्रों की तैयारी के लिए हुलिया प्रथा प्रचलित की। तो दोस्तों ये वाली जो प्रथा है हुलिया प्रथा, ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ से आपका पूछा भी जा चुका है और पूछा जा भी सकता है कि हुलिया प्रथा प्रचलित करने वाला कौन सा शासक था, तब आपका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन ने हुलिया प्रथा को प्रचलित किया था। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात आती है कि अलाउद्दीन ने जैसलमेर और गुजरात को बारह सौ अट्ठानवे तथा रणथंबोर को तेरह सौ एक, चित्तौड़ को तेरह सौ तीन, मालवा को तेरह सौ पाँच, सिवाना को तेरह सौ आठ और जालोर को तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में आक्रमण करके जीता। तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये जितने भी क्षेत्र हैं ये किसके द्वारा जीते गए? ये अलाउद्दीन के द्वारा जीते गए। कौन कौन से? जैसलमेर और गुजरात कब जीता गया? बारह सौ अट्ठानवे में, रणथंबोर तेरह सौ एक में, चित्तौड़ तेरह सौ तीन में, मालवा तेरह सौ पाँच में, सिवाना तेरह सौ आठ में और जालोर तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में इसने आक्रमण किया और इन क्षेत्रों को जीत लिया। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर कि अलाउद्दीन ने दक्षिण भारत के राज्यों जैसे कि देवगिरी को तेरह सौ सात ईस्वी में, तेलंगाना को तेरह सौ नौ ईस्वी और होयसल पर आक्रमण कर उनको अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए मजबूर किया। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है कि ऊपर भी जीता है यहाँ पर, और यहाँ पर अब अलाउद्दीन किसे जीत रहा है? दक्षिण भारत के राज्यों को भी जीत रहा है। ठीक है, जिसमें कौन कौन से हैं आपके क्षेत्र? पहला है देवगिरी जिसे तेरह सौ सात ईस्वी में, तेलंगाना तेरह सौ नौ ईस्वी में होयसल पर आक्रमण कर उनको अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए मजबूर कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात आती है यहाँ पर अलाउद्दीन ने अमीर खुसरो तथा अमर हसन देहलवी को संरक्षण प्रदान किया। तो दोस्तों यहाँ पर किसे किसे संरक्षण प्रदान किया जा रहा है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा? तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने अमीर खुसरो तथा अमर हसन देहलवी को संरक्षण प्रदान किया। संरक्षण प्रदान किया का मतलब क्या होता है? उन्हें अपने दरबार में शरण दी। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों बात आती है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कि अलाउद्दीन ने अलाई दरवाजा का निर्माण कराया जिसे प्रारंभिक तुर्की कला का श्रेष्ठ नमूना माना गया है। तो दोस्तों ये वाला पॉइंट भी आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्ट भी पूछ सकता है कि अलाई दरवाज़ा का निर्माण किसने कराया, तब आपका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने, ठीक है। और यह क्या था, निर्माण कराया, जिसे क्या माना जाता है, जिसे प्रारंभिक तुर्की कला का श्रेष्ठ नमूना माना गया है। अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि अलाउद्दीन खिलजी के बाद अगला शासक कौन बनता है, तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के बाद अगला शासक बनता है मुबारक शाह खिलजी। कौन है दोस्तों? मुबारक शाह खिलजी। और इसका शासनकाल 1316 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक चलता है। तो दोस्तों मुबारक शाह खिलजी के बारे में कुछ ही बातें ऐसी हैं जो कि आप सभी को मतलब कि इतिहास में दी गई हैं, ज़्यादा कुछ जानकारी इसके बारे में नहीं मिलती है। तो दोस्तों हम उन बातों पर ध्यान से समझते हैं और उनको पढ़ते हैं कि मुबारक शाह खिलजी का सबसे पहली बात है कि शासनकाल कब से कब तक चला, तो 1316 ईस्वी से लेकर 1320 ईस्वी तक इसका शासनकाल काल चला। आप दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि इसके शासनकाल के दौरान इसने कौन-कौन सी प्रमुख घटनाएं की। तो सबसे पहली बात आती है कि मुबारक शाह खिलजी ने खुतबा व सिक्कों पर खलीफा का नाम हटा दिया एवं स्वयं को खलीफा घोषित किया। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी बात यहाँ पर आती है मुबारक शाह खिलजी के बारे में कि इसने क्या किया, इसने मुबारक शाह खिलजी ने खुतबा व सिक्कों पर खलीफा का नाम इसने हटा दिया एवं स्वयं को क्या घोषित कर दिया, स्वयं को खलीफा घोषित किया। सबसे पहली बात इसकी ये है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर मुबारक शाह खिलजी के बारे में। इसने अलाउद्दीन खिलजी द्वारा शुरू किए गए आर्थिक सुधारों को समाप्त कर दिया तथा जागीर व्यवस्था को पुनर्जीवित किया। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो, जो आर्थिक सुधार अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किए थे उन्हें क्या कर देता है यह, यह उन्हें ख़त्म कर देता है, उन्हें समाप्त कर देता है तथा जागीर व्यवस्था को पुनर्जीवित किया तथा जागीर व्यवस्था को क्या करता है, पुनर्जीवित करता है। नेक्स्ट दोस्तों बात आती है इसके बारे में कि खुसरो शाह तीन तेरह सौ बीस ईस्वी में मुबारक खिलजी की हत्या करके दिल्ली का सुल्तान बन गया। अब दोस्तों यहाँ पर क्या बात आ रही है, यहाँ पर खुसरो शाह 1320 ईस्वी में मुबारक खिलजी की क्या कर देता है, हत्या करके दिल्ली का सुल्तान बन गया। अब दोस्तों यहाँ पर खुसरो शाह जो था वह हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था। इसे पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की। इसने कौन सी उपाधि धारण की, इसने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की। नेक्स्ट दोस्तों इसका लास्ट पॉइंट आपके लिए है, खुसरो शाह को संत निजामुद्दीन औलिया का नैतिक समर्थन प्राप्त था। तो दोस्तों यहाँ पर किसे नैतिक समर्थन प्राप्त था? तो खुसरो शाह को संत निजामुद्दीन औलिया का नैतिक समर्थन प्राप्त था। अब दोस्तों खुसरो शाह जो थे इनका शासनकाल सिर्फ कुछ ही महीने चलता है और इसके बाद यहाँ पर इस वंश का अंत हो जाता है खुसरो शाह के बाद। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोगों ने खिलजी वंश का पूरा शासनकाल पढ़ा, उसे समझा, देखा और जाना। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, साथ ही साथ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। तो दोस्तों शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।